हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूं सारे बच्चे एकदम स्वस्थ हैं। ध्यान से सुन लेना, ये आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, क्योंकि मुझे पता है काफी सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं जो वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं और इंपॉर्टेंट चीज जो है वो स्किप कर देते हैं। इसीलिए मैं आप लोगों को शुरुआत में ही बता देता हूं, अगर आप लोग अपनी क्लास टेंथ के बाद में NEET की प्रिपरेशन या JEE की प्रिपरेशन करना चाहते हैं और बिना किसी फाइनेंशियल प्रॉब्लम के साथ में, तो भाई आप लोग बहुत ही अच्छे से अपनी तैयारी कर सकते हो। इसके लिए एलन का आपको एक टेस्ट देना होगा। बिल्कुल हाँ भाई, Allen digital scholarship admission test आप लोगों को देना होगा। सर कैसे दे सकते हैं ये टेस्ट? तो सबसे पहले आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाइए और आप लोगों को एक लिंक नजर आ रहा होगा, ठीक है, उस लिंक पर क्लिक कीजिए, जो वहां पर रजिस्ट्रेशन डिटेल्स मांगी गई है उसको फिल कर दीजिए। ये टेस्ट होने वाला है आपका 17 मार्च को, ठीक है। अगर आपके कोई पड़ोसी हैं, रिश्तेदार हैं और या फिर कोई जानकार हैं जिनके बच्चे क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्थ में हैं, वो भी इस टेस्ट को दे सकते हैं। आप लोग JEE की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो भी आप लोग इस टेस्ट को दीजिए, NEET की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो भी आप लोग जो है इस टेस्ट को दीजिए। बिल्कुल भाई सही सुना है आपने। फटाफट से आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में जाकर रजिस्ट्रेशन करना होगा। ये टेस्ट 17 मार्च को होने वाला है। टाइमिंग के लिए आप लोगों के पास में ऑलरेडी एलन की तरफ से एक मैसेज आ जाएगा, तो आप लोगों को वहां पर टाइमिंग की इंफॉर्मेशन भी मिल जाएगी। इससे आपको यह भी पता चलेगा कि आप लोगों की तैयारी जो है कितनी है और किस तरह की होने वाली है, कितनी और ज्यादा करने की आपको जरूरत है, आपका लेवल क्या है। यहां पर आप 90% स्कॉलरशिप तक पा सकते हो। बिल्कुल भैया 90% जो है स्कॉलरशिप भी आप लोग यहां पर पा सकते हो। तो फटाफट से जाइए और बिल्कुल देरी ना कीजिए। हेलो एवरीवन,
हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग?
उम्मीद करते हैं एकदम स्वस्थ है, मस्त है और तंदुरुस्त है।
तो भाई क्लास टेंथ के एग्जाम में तो आपने मचा दिया, फोड़ दिया, पर अब आगे क्या?
काफी सारे सपने आप लोगों के जुड़े हुए होंगे, आप लोगों को अपने सपने पूरे करने, माँ बाप के सपने पूरे करने, लेकिन उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, मेहनत करनी होगी। क्योंकि अभी आप लोग देख रहे होंगे क्लास टेंथ के बाद में आप लोगों के पास में काफी सारे क्वेश्चन मार्क लगे होंगे। रिश्तेदारों की बात सुनते तो वो कहते हैं कि ये कर लो, पापा कहते हैं बेटा इंजीनियरिंग करनी है तुम्हें, मम्मी कहते हैं नहीं डॉक्टर बनना है, दोस्त कहते हैं नहीं भैया हम तो कॉमर्स लेंगे। तो काफी सारी चीजें जो है आप लोगों के दिमाग में चल रही, खिचड़ी पक रही है और ये समझ में नहीं आता कि आखिर में मैं करूं क्या, क्योंकि एक छोटी सी नन्ही सी जान क्या क्या करे।
तो अब तक हम लोग नंबरों के पीछे भाग रहे थे, परसेंटेज के पीछे भाग रहे थे और बचपन से हम सुनते आए हैं कि भैया हमें तो डॉक्टर बनना है, हमें इंजीनियर बनना है या फिर हमें सेना में भर्ती होना है। पर बच्चों सच्चाई तो ये है कि अब वो समय आ चुका है अपने सपनों को हकीकत में बदलने का। अब बेटा आप जो भी पढ़ाई करेंगे वो आपको डॉक्टर बना सकती है, इंजीनियर बना सकती है और सेना में भर्ती करवा सकती है। तो अब तक जो भी तुम्हारे दिमाग में चल रहा था कि यार मुझे तो डॉक्टर बनना है, हमें तो जो है यहाँ पे जाना है, पर असल में सीढ़ी क्या है, रास्ता क्या है, कौन से तरीके अपनाने हैं, कौन सा एग्जाम होता है, उन सारी चीजों के बारे में आज यहाँ पर बात होगी।
बचपन से आप लोगों ने काफी सारे सपने देखे होंगे, है ना? लेकिन इन सपनों में कुछ सपने और जैसे-जैसे बड़े होते गए तो और सपने जुड़ते गए, जैसे कि अपने माँ-बाप का सपना पूरा करना, माँ-बाप को एक अच्छी लाइफ देना कि हाँ हमने आप लोगों के लिए ये कर दिखाया है, आप लोगों के सपने पूरे कर दिखाए हैं, ठीक है। इसके अलावा एक बड़ी गाड़ी भी चाहिए होती है सभी को, एक बड़ा सा घर चाहिए होता है, एक सुंदर सी कन्या का जो है हाथ भी आप लोगों को चाहिए। तो इसके लिए आपको सबसे पहले करनी होगी मेहनत, क्योंकि ये मेहनत करने की पहली सीढ़ी जो है यहीं से शुरू होती है। यही सीढ़ी आप लोगों के करियर को डिसाइड करेगी कि भविष्य में आप क्या करने वाले हो। तो आज के इस सेशन में हम लोग आप लोगों के लिए यहाँ पर चाहे NEET की बात करें मतलब डॉक्टर की, या JEE की बात करें इंजीनियर की, या डिफेंस की, सेना में भर्ती होने की, तो ये सारी जानकारी आज आप लोगों को मिलने वाली पूरी एक ही वीडियो में।
तो हम बात करने वाले हैं साइंस स्ट्रीम के मेजर गोल्स के बारे में। कौन सा पेपर होता है, क्या क्राइटेरिया होता है, क्या सिलेबस होता है, क्या पढ़ना होता है, कैसे पढ़ना होता है, पेपर कितने नंबर का आता है, कितने अटेम्प्ट होते हैं, एक एक बात बच्चे हम बताएंगे आपको आज इस सिंगल वीडियो में। तो भैया अगर इन तीन में से कोई भी है तुम्हारा सपना तो बच्चों इस वीडियो को मिस मत करना।
और एक चीज ध्यान रखना, किसी भी कंपटीशन एग्जाम की या किसी भी एंट्रेंस एग्जाम की यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके बारे में सबसे पहले आपको पूरी जानकारी होना जरूरी है, क्योंकि जब तक आप लोगों के पास में पूरी जानकारी नहीं होगी तब तक आप सही दिशा में जो है अपनी तैयारी नहीं कर पाओगे। तो ये सारी जानकारी आपको आज एक ही सेशन में, एक ही क्लास में मिलने वाली, इसीलिए पूरे सेशन को ध्यान से और अच्छे से देखिएगा। तो शुरुआत करें मैम।
चलिए बिल्कुल, तो शुरुआत करते हैं बच्चों। तो अगर आपका सपना है डॉक्टर बनने का, अगर आप चाहते हैं कि आप भी व्हाइट कोट पहने हो, हाथ में स्टेथोस्कोप हो, गले में स्टेथोस्कोप हो और आपको लोग भगवान मान रहे हो, आप लोगों की सेवा करना चाहते हो और आप चाहते हैं कि मैं किसी की जिंदगी बना पाऊं, मैं किसी को जो है जीवन दान दे पाऊं, अगर आप ये सपना देख रहे हैं तो यस बच्चों, वो सपना पूरा करने का सही समय आ चुका है। पर अब हमें करना क्या होगा, क्या सीढ़ी है? तो बच्चों इसकी जो सीढ़ी है बेटा वो है NEET का एग्जाम।
एग्जाम।
बच्चों NEET N double E T, बेटा इसका फुल फॉर्म क्या है? तो फुल फॉर्म है national eligibility cum entrance test. ये बच्चों एक एग्जाम होता है, एग्जाम होता है, इस एग्जाम से आप डॉक्टर नहीं बनते हैं, इस एग्जाम को क्रैक करके आप कहां पर जाएंगे? आप जाएंगे उन कॉलेजेस में जहां पर आप एडमिशन लेंगे और वहां पर आप पढ़ाई करेंगे एमबीबीएस की, पढ़ाई करेंगे बीडीएस की, पढ़ाई करेंगे अलग-अलग जो है courses की, जिससे आप डॉक्टर बनेंगे। कुछ बच्चे नर्स बनेंगे, कुछ बच्चे जो है किसी और फील्ड में जा रहे हो, कुछ बच्चे डेंटिस्ट बनेंगे। तो कहने का तात्पर्य यह है कि आपको सबसे पहले जो एग्जाम है बेटा इसको क्रैक करना होगा, देन आप इंडिया के टॉप कॉलेजेस में एडमिशन ले पाएंगे और फिर उस एडमिशन में लेने के बाद आपको पढ़ाई करनी है एंड देन आपकी डिग्री आपके हाथ में होगी। तो बच्चों चलिए अब जरा समझते हैं कि आखिरकार जो ये एग्जाम है, ये एग्जाम कराता कौन है। तो बच्चों जो एग्जाम है ये बेटा कराती है NDA. बच्चों नेशनल टेस्टिंग एजेंसी NDA बेटा जो है एग्जाम को कंडक्ट कराती है। अब यहाँ पर आपको जान के हैरानी होगी कि जो लोग बोलते हैं कि पढ़ाई में पैसा आड़े आता है, जी नहीं, इंडिया का डॉक्टरी का टॉप कॉलेज है एम्स। आप एक बार गूगल पे उसकी जो है फीस डालिएगा, आपको अंदाजा लग जाएगा कि अगर आपने अच्छे से पढ़ाई करी हुई है, इस एग्जाम को क्रैक किया हुआ है, तो बच्चों पैसा आपके जो है सपने के आड़े नहीं आएगा। बहुत ही कम फीस में आप क्या बोलते हैं पूरी पूरी डिग्री ले सकते हैं और आप डॉक्टर बन सकते हैं। तो बच्चों जरा समझते हैं कि आखिरकार जो ये NEET एग्जाम है ये होता कितने घंटे का है। तो बच्चों NEET का एग्जाम बेटा तीन घंटे का होगा। अच्छा, अब इस एग्जाम में एलिजिबल कौन से लोग होंगे? अगर आप डॉक्टर बनने का सपना देख रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको इलेवेंथ में और ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी ये तीन सब्जेक्ट लेने पड़ेंगे। हम इन तीन सब्जेक्ट की पढ़ाई करेंगे। अब बच्चों इसके बाद अगर मैं आपको बताऊं कि आपको किस चीज पे फोकस करना है स्टार्टिंग से, तो अगर आप NEET एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं तो जो ये लिखा है ना एनसीईआरटी, इसको घोल के पी डालो, क्योंकि कहते हैं कि जो आपका पेपर है वो एनसीईआरटी के अलावा कहीं से नहीं आता। और बच्चों ये बिल्कुल सच्चाई है। अगर आपने एनसीईआरटी की एक एक लाइन आपको अच्छे से याद है, खासकर बायोलॉजी में अगर आपको एनसीईआरटी की एक एक लाइन याद है, एक एक लाइन का मतलब आपको पता है, तो NEET का एग्जाम पहली बार में ही आप क्रैक कर सकते हैं। तो सबसे पहले मेजरली हमें इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ से ही फोकस करना होगा, बिकॉज बच्चों इलेवेंथ एंड बेटा जो ट्वेल्थ का ही जो कॉन्सेप्ट है यही आपके एग्जाम में पूछा जा रहा है। तो कहने का मतलब क्या है कि मैंने जो बोला कि सपने को अगर हकीकत में तब्दील करना है तो ये सही समय है, क्योंकि अब तक आप लोग सिर्फ और सिर्फ फेम पाने के लिए कि अगर मैंने बोर्ड में अच्छे मार्क्स आ जाएंगे तो लोग हमारी तारीफ करेंगे, हमारा न-, हमारा जो नाम है अखबार में छप जाएगा, पर वो अखबार में छपा हुआ नाम आपको डॉक्टर नहीं बना सकता, आपको इंजीनियर नहीं बना सकता। अगर आप चाहते हैं अपने सपने को हकीकत में तब्दील करना तो आपको इलेवेंथ से पढ़ाई करना स्टार्ट करना पड़ेगा। चलिए बच्चों अब जरा और जान लेते हैं कि अगर जो एग्जाम है तो इसमें कितने मार्क्स से क्वेश्चंस आते हैं, क्या-क्या चीजें होती हैं। तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि परीक्षा की जो अवधि होती है वो होती है तीन घंटे बीस मिनट की। बेटा जो इसका माध्यम है, मतलब कि जब आप पेपर देने जाएंगे तो अलग-अलग सेंटर पड़े होते हैं आपके शहर में, आपको एक सेंटर पड़ेगा और वहां पर जाके आपको एग्जाम देना होगा एग्जामिनेशन हॉल में बैठ करके। तो बच्चों माध्यम क्या है, ऑफलाइन है।
अगर बच्चों मैं बात करती हूँ प्रश्नों की संख्या की, तो बच्चों NEET का जो पेपर है उसमें बेटा जी 200 सवाल होते हैं, जिसमें से आपको 180 के उत्तर देने होते हैं। तो 200 में से 180 के उत्तर देने हैं। अगर बच्चों मैं बात करूं कि मैं तो मैम हिंदी मीडियम से हूं, मैम मैं तो जो है इंग्लिश मीडियम से हूं, तो क्या मैं जो है NEET का एग्जाम दे सकता हूं या दे सकती हूं? तो बच्चों जो NEET का एग्जाम है वो 13 भाषाओं में कराया जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि जो मीडियम है वो आपके सपने के आड़े नहीं आएगा। अगर आप हिंदी मीडियम से पढ़ रहे हैं तो बच्चों यस, ये पेपर हिंदी मीडियम में ही होता है। एंड बच्चों सिलेबस भी हमें हिंदी में ही पढ़ना है, राइट? तो मीडियम चेंज नहीं करना है, हमें सिर्फ और सिर्फ जम के सिलेबस तैयार करना है और पहली सीढ़ी जो है चढ़ लेनी है। तो बच्चों अगर मैं बात करती हूँ प्रश्नों के प्रकार की, तो बेटा एमसीक्यूज फॉर्म में है, पर यस आप यहाँ पर तुक्का नहीं मार सकते हो, क्योंकि बच्चों यहाँ पर आपको अगर आपने सही उत्तर दिया तो आपको प्लस फोर, और अगर आपने कोई भी गलत उत्तर भर दिया तो उसका माइनस वन, यानी कि एक नंबर कट जाएगा। तो बच्चों नेगेटिव मार्किंग है, तो हमें बहुत ही अच्छे से सूझबूझ के साथ यहाँ पर प्रश्नों का अटेम्प्ट करना होगा। अब बच्चों थोड़ा सा आपको और डिटेल में जाना चाहूंगी। अगर बच्चों मैं बात करती हूँ सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चंस की, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारे पास 180 प्रश्न हैं। बच्चों 180 में से पूरे 90 प्रश्न तो आपके बायोलॉजी के ही होते हैं। भैया डॉक्टर अगर हैं आप तो आपको तो जो है बायोलॉजी अच्छे से आनी चाहिए। बेटा इसमें भी मेजरली आपके दो बेटा पार्ट होते हैं, एक होता है आपका बॉटनी एंड बच्चों दूसरा होता है जूलॉजी। बेटा बॉटनी को हिंदी में बोलते हैं वनस्पति विज्ञान, जूलॉजी को बोलते हैं जंतु विज्ञान। और बेटा दोनों के ही 45 45 प्रश्न होते हैं, 45 45 प्रश्न होते हैं। तो यानी कि 90 सवाल आपको कहां से मिल रहे हैं? पूरे पूरे बायोलॉजी से मिल रहे हैं बच्चों। दैट इज वाई बायोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट होती है आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए। बच्चों फिजिक्स और केमिस्ट्री के 45 45 सवाल होंगे, तो अगर आप चाहे NEET करें या फिर जो है JEE करें, आपको फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़नी ही पढ़नी पड़ेगी। एंड यस आपको इसमें भी पासिंग मार्क्स लाने पड़ेंगे। तो इन दोनों सब्जेक्ट को आप ऐसे छोड़ नहीं सकते हैं, बिकॉज नहीं पास होंगे तो बच्चों दिक्कत हो जाएगी। अब बच्चों आगे बढ़ते हैं। अगर मैं बात करूं बेटा बता ही दिया है कि प्लस फोर मिलेगा एक नंबर सही आ, उत्तर का, और नेगेटिव मार्किंग होगी माइनस वन की। अब बच्चों अगर मैं बात करूं कि भाई NEET में कितने चांस मिलते हैं, मैम हम कितनी बार ये पेपर दे सकते हैं, तो बच्चों अभी तक जो है NEET के एग्जाम में कोई भी चांस नहीं लाए गए। आप चाहें जितनी बार चाहो उतनी बार जो है आप दे सकते हैं पेपर। बट बच्चों हम क्या चाहते हैं कि अपनी जो ये हमारा लाइफ है बेटा, इस पूरी लाइफ में हम नहीं चाहते हैं कि हम जो है अगले पांच साल तक दस साल तक किसी एक ही पेपर को देते रहें, क्योंकि बच्चों बहुत ज्यादा डिमोटिवेशन आता है, लोगों का प्रेशर आता है, लोगों के ताने आते हैं, जिम्मेदारियां होती हैं घर वालों की। तो बच्चों हमारा फोकस क्या है कि हम फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्या करें, इस एग्जाम को क्रैक करें। तो बच्चों आपको अगर इस जो है सेट ऑफ माइंडसेट से चलेंगे देन बच्चों आप इस एग्जाम को जरूर पहली बार में ही अट-, अ, जो है पास कर पाएंगे, क्रैक कर पाएंगे। अब बच्चों अगर मैं बात करती हूँ कि भैया NEET एग्जाम के लिए कितनी जो है उम्र होनी चाहिए, तो बेटा जो मिनिमम एज है वो 17 वर्ष की होनी चाहिए। अगर आप 17 वर्ष से कम की अगर आयु रखते हैं जिस समय आप पेपर देने जा रहे हैं तो आप एलिजिबल नहीं होंगे। पहली बार पेपर हम कब देंगे? जब हम क्लास ट्वेल्थ में होंगे। बच्चों क्लास ट्वेल्थ में आपको जो है एग्जाम देने की जो है मिले, अ, मिल, चांस मिलेगा, तो आप चाहें तो क्लास ट्वेल्थ जब आप कर रहे होंगे तब आप NEET का एग्जाम दे सकते हो। उसके बाद आप चाहें जितनी बार चाहो एग्जाम दे सकते हैं। बेटा इसमें जो है, अ, आपकी अंतिम आयु निर्धारित नहीं करी गई है, आप 17 वर्ष से लेकर के अधिकतम आयु निर्धारित नहीं है, बस इतना आपको याद रखना है। अब अगर बच्चों मैं आगे बात करूं कि भैया NEET के लिए मैम 12वीं का कितना प्रतिशत काम आएगा, जो क्लास ट्वेल्थ है वो कितनी इंपॉर्टेंट है फॉर आपके NEET एग्जाम, तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि बोर्ड का कोई लेना देना नहीं है इस कॉम्पिटेटिव एग्जाम से। मैंने फिर बोला हुआ है कि यार बच्चों बोर्ड आपको फेम दिलाता है, परसेंटेज आपको फेम दिलाते हैं, नौकरी नहीं। कॉम्पिटेटिव एग्जाम वही क्लियर कर पाएगा जिसने कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा, जिसने डिटेल में पूरे साल पढ़ाई करी होगी। आखिरी 3 महीने में 6 महीने में पढ़ के आप बोर्ड में 80% ला सकते हैं, बट NEET एग्जाम क्रैक नहीं कर सकते हैं। एंड बच्चों यहाँ पे अगर मैं बात करूं कि न्यूनतम जो परसेंटेज है वो कितने चाहिए, बच्चों 12वीं में NEET पात्रता अंकों बेटा जो है अगर मैं बात करती हूँ जनरल कैटेगरी वालों के लिए तो उनके लिए 50% जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों, इन तीनों के ही नंबर काउंट होंगे, ना कि आपका कोई ऑप्शनल सब्जेक्ट इंग्लिश या हिंदी का। इन तीनों सब्जेक्ट को मिला करके मिनिमम 50% मार्क्स आने चाहिए। और जो बाकी जो जातियां हैं जैसे कि आपका जो है एस सी, एस टी, ओबीसी हो गया, तो उनके लिए अगर, अगर जो है आप 40% मार्क्स भी अगर आपके हैं तीनों, अ, जो है सब्जेक्ट मिलाकर के, तो भी आप इस पेपर को दे सकते हैं, इस पेपर में बैठ सकते हैं। अब बच्चों अगर मैं बात करूं, एक मेजर चीज है कि आप में से बहुत सारे बच्चों ने सपना देख लिया होगा, संजो लिया होगा कि यार नहीं मुझे तो अभी से पढ़ाई करनी है और इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के साथ ही मैं NEET की प्रिपरेशन करूंगा। तो आप लोग अगर दिमाग में दोनों लेके चल रहे हो तो एक बहुत ही बिग क्वेश्चन मार्क आता है कि मैं मेजर फोकस पे किस पे करूं, बोर्ड पे या फिर NEET पे। NEET का एग्जाम ऑब्जेक्टिव है और आपका बोर्ड का एग्जाम सब्जेक्टिव है, पहली चीज। बच्चों दूसरी चीज ये कि देखो जब आप NEET के एग्जाम देने जा रहे हैं, अगर आपको कॉन्सेप्ट नहीं आते होंगे तो ऑब्वियस सी बात है यार कि आप वहां पर कैसे ही किसी सवाल का जवाब दे पाएंगे, आप कैसे वहां पे ऑब्जेक्टिव का आंसर कर पाएंगे। बच्चों बोर्ड में क्या है, आपको पूरी परिभाषा लिखनी होती है, डेरिवेशन लिखना होता है। तो बच्चों मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप बोर्ड और NEET दोनों को अलग ना रखते हुए आप इसको एक रखें। अगर आपको कॉन्सेप्ट आता होगा तो ऑब्वियस सी बात है कि आप NEET का जो क्वेश्चन पूछा गया है, जो एमसीक्यू पूछा गया है, आप उसका सही उत्तर कर पाएंगे। और अगर आपको पूरा कॉन्सेप्ट आता होगा तो बोर्ड की कॉपी में ऑब्वियसली लिख के आ जाएंगे। तो बच्चों दोनों को अलग ना करते हुए हम एक ही जो है तैयारी करेंगे कि हमें कैसे भी करके इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के जितने भी कॉन्सेप्ट हैं वो बिल्कुल शुरुआत से ही अपने दिल में, दिमाग में बसा लेने हैं। एंड बच्चों इसी बात का ध्यान रखते हुए Doubtnut class 11th Hindi medium पर हम बिना समय गंवाए हुए क्लास स्टार्ट कर रहे हैं मंडे से। हर रोज शाम के छह बजे क्लास इलेवेंथ की क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं, जहां पर फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, इंग्लिश आपको सब कुछ पढ़ाया जाएगा। एंड गाइस, आपका अकेले का सपना नहीं है, ये सपना हमारा भी है एंड हम और आप मिलकर के बच्चों इस सपने को हकीकत में तब्दील करेंगे।
तो यार ये तो बात हुई आपके NEET एग्जाम की, ठीक है। जैसा कि स्टार्टिंग में बताया था मैम ने कि आप लोगों को इसके लिए एक एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। अब हम बात करेंगे JEE के लिए, हम बात करेंगे NDA के लिए, तो इनके लिए भी आप लोगों को यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। जैसे कि डॉक्टर बनने के लिए आपने NEET जो है एंट्रेंस एग्जाम दिया, सेम इसी तरह से आपको इंजीनियर बनने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, JEE एग्जाम जो है वो देना होगा, एंट्रेंस एग्जाम, ठीक है। यहीं से आपको आईआईटी कॉलेज मिलेगा, यहीं से आपको एनआईटी कॉलेज मिलेगा, ट्रिपल आईटी कॉलेज मिलेगा, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम इसकी और सारी जानकारी देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखो शुरुआत करते हैं, कंडक्ट कौन करवाता है। जैसे NEET का आपने देखा कि NTA कंडक्ट करवाता, सेम इसी तरह से JEE को भी जो है यहाँ पर एनटीए कंडक्ट करवाता है।
हाँ,
JEE एग्जाम्स की बात करते हैं तो ये टू स्टेज में होता है बेटा, एक होता है आपके पास में JEE मेंस और एक होता है आपके पास में JEE एडवांस, ठीक है।
एडवांस,
तो सबसे पहले हम बात करेंगे मेंस की, क्योंकि एडवांस से ही आपको आईआईटी कॉलेज मिलता है, बस ये ध्यान रखना।
बिल्कुल,
अगर आपको चाहिए आईआईटी कॉलेज, सपना है ना भाई इंजीनियर बनना है तो आईआईटी कॉलेज तो मिलना ही चाहिए, तो उसके लिए आपको JEE एडवांस क्लियर करना होगा। तो सबसे पहली बात हम मेंस की कर लेते हैं। देखो जैसा कि अभी मैंने बताया कि JEE एग्जाम को कौन कंडक्ट करवाता है, NTA नेशनल टेस्टिंग एजेंसी करवाती है, ठीक है। JEE मेंस क्लियर करके आप क्या कर सकते हो, NIT college, triple IT college, CFTI college और जीएफटीआई कॉलेज और अदर इंस्टीट्यूट जो है ये आपको यहां से मिल सकते हैं, ठीक है।
हम्म, हाँ, एडमिशन मिल जाएंगे,
इसका अगर हम आगे देखते हैं, आपका मेंस एग्जाम अच्छे से क्लियर है तो फिर आप लोग क्या करते हो, सेलेक्ट होते हो एडवांस के लिए।
बिल्कुल।
जनरली अगर देखा जाए तो आप लोग ये देखो कि 12 लाख बच्चे जो है JEE मेंस जो है देते हैं, उसमें से एडवांस सिर्फ और सिर्फ ढाई लाख ही दे पाते हैं, ठीक है।
बिल्कुल,
और अगर मैं हिंदी मीडियम के रेशियो की बात करूं तो हिंदी मीडियम में सत्तर से अस्सी हजार बच्चे रहते हैं। तो ये आप लोगों को एक तो ध्यान रखना है। अब यहाँ पर आपको आगे मैं बता देता हूं JEE एडवांस के बारे में। जैसे कि मैंने अभी कहा है स्टार्टिंग में कि आईआईटी कॉलेज चाहिए तो उसके लिए क्या करना होगा, JEE एडवांस।
हम्म।
और अगर सिर्फ आपको एनआईटी कॉलेज या ट्रिपल आईटी कॉलेज, सीएफटीआई कॉलेज ये चाहिए तो इसके लिए तो आप सिर्फ JEE मेंस से भी ले सकते हो।
और यहाँ पर मैं एक बात और ऐड ऑन करना चाहूंगी कि बच्चों JEE एडवांस का पेपर वही दे पाते हैं जिन्होंने JEE मेंस क्लियर किया होता है।
क्लियर किया, बिल्कुल।
अगर आपने JEE मेंस क्लियर नहीं किया हुआ है देन आप इस पेपर को नहीं दे पाएंगे। दूसरी चीज, जैसा कि सर ने आपको बताया बच्चों, IIT is the top institute of all our country.
बिल्कुल।
So guys, अगर आप एक बार आईआईटी में सिलेक्शन ले लेते हैं तो आपको पता है उसका स्टार्टिंग पैकेज कितना होता है? नब्बे लाख, एक करोड़, पांच करोड़। मतलब बच्चों आप समझ रहे हैं कि आप अपनी फैमिली की जिंदगी एकदम से बदल सकते हैं, एकदम से चेंज कर सकते हैं।
बदल सकते बिल्कुल।
पर बच्चों ये जर्नी इतनी आसान नहीं है, क्योंकि आईआईटी बेटा पेपर जैसे सर ने बताया कि 12 लाख बच्चे देख रहे हैं, पर बच्चों अगर सच में बताऊं तो आईआईटी बेटा मुश्किल से जो अच्छी जो सीट्स होती हैं, अच्छी जो स्ट्रीम्स होती हैं, 5 से 10 हजार बच्चा ही पहुंचता है वहां तक। अब समझो 12 लाख से 10 हजार, तो अगर आप चाहते हैं कि मैं उन 12 लाख से कंपीट करके उन 10 हजार में अपना नाम लेके आऊं, तो आपको बहुत कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। अब यहाँ पर पैटर्न क्या होगा, स्पेशली फॉर जो है NEET, जो है सॉरी JEE एंड आपका NDA, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का सपना होता है देश सेवा करने का, तो आपको सर पूरी जानकारी देंगे आपको करना क्या है, एक एक बात को गौर से सुनना है और सर की बातों पर फोकस करना है और सारी पॉइंटर्स को नोट भी करना है।
जय।
चलिए
तो भाई यहाँ पर आईआईटी अगर कॉलेज चाहिए तो उसके लिए एडवांस क्लियर करना होगा, जैसा कि अभी मैंने आप लोगों को बताया है, ठीक है। चलो तो बेसिक डिटेल्स की बात कर लेते हैं कि आखिर में JEE मेंस के लिए एग्जाम कैसा होता है, क्या मोड रहता है, ड्यूरेशन क्या होती है, लैंग्वेज क्या होते हैं, ठीक है, मार्क्स किस तरह का रहता है, क्या नेगेटिव मार्किंग रहती है। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं मोड ऑफ एग्जाम की। तो सीबीटी मोड रहता है, बोले तो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम रहता है आपका, ठीक है, मतलब कि ऑनलाइन एग्जाम रहता है। ड्यूरेशन तीन घंटे का आपको यहाँ पर टाइम मिलता है, ओके। और लैंग्वेज आप इंग्लिश में दे सकते हो, हिंदी में, गुजराती में, और एडिशनल लैंग्वेज भी रहती है, जैसे कि असमीज रहती है, बंगाली, कन्नड़, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, ठीक है। ये जो सारी लैंग्वेज आप लोगों की नजर आ रही है, ये भी इसमें लैंग्वेजेस आप लोगों के पास में होती हैं। मोड ऑफ एग्जाम की बात हो चुकी है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस, टोटल कितने क्वेश्चंस आते हैं, तो टोटल आते हैं बेटा यहाँ पर 90 क्वेश्चंस। कितने आते हैं भैया? 90 क्वेश्चंस आते हैं हमारे पास में यहाँ पर टोटल। अब इन 90 क्वेश्चन में आप लोगों को एक बेसिक और छोटी सी बात मैं बता देता हूं। मैथ के यहाँ से आपको मिलते हैं 30 क्वेश्चन, केमिस्ट्री के आपको मिलते हैं यहाँ से 30 क्वेश्चन, और फिजिक्स के आपको यहाँ से मिलते हैं 30 क्वेश्चन, मतलब कि 30 30 30 क्वेश्चन आप लोगों के पास में यहाँ पर होते हैं, ठीक। टोटल मार्क्स 300 मार्क्स का जो है JEE मेंस का आपका पेपर होता है। इसमें सब्जेक्ट आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ होते हैं, ओके। पेपर पैटर्न क्या रहता है, टाइप ऑफ क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं। तो देखो भैया, आपको यहाँ पर मिलते हैं एमसीक्यूज क्वेश्चंस, ठीक है, और न्यूमेरिकल वैल्यू क्वेश्चंस मिलते हैं। ये आपका यहाँ पर पेपर टाइप रहता है। ये सबसे बेस्ट जो, जो चीज है ये है आप लोगों के पास में। अभी मैंने आपको बताया कि 30 क्वेश्चन आपके फिजिक्स के रहते हैं, 30 केमिस्ट्री के रहते हैं और 30 जो है आपके पास में मैथ के रहते हैं। उसमें से अब दो पार्ट आप लोगों को यहाँ पर नजर आ रहे हैं, जैसे कि सेक्शन ए और सेक्शन बी की बात करते हैं। अब इन 30 में से 30 में से आपके पास में 20 तो रहते हैं एमसीक्यूज, मतलब आपको 30 में से 25-25 क्वेश्चन करने रहते हैं। मैथ के आपको 30 में से 25 क्वेश्चन करने होंगे, फिजिक्स के आपको 25 क्वेश्चन करने होंगे, केमिस्ट्री के आपको 25 क्वेश्चन करने होंगे, ठीक है, क्लियर। अब इन 25 में भी आपका अलग क्राइटेरिया है, क्या है कि 20 क्वेश्चन आपको मैथ के एमसीक्यूज, 20 आपको फिजिक्स के एमसीक्यूज और 20 आपको केमिस्ट्री के एमसीक्यूज एमसीक्यूज। अब बचे आपके पास में 10-10 क्वेश्चंस और, क्योंकि टोटल तो 30 क्वेश्चन है, तो इसमें से न्यूमेरिकल वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन जो रहेंगे 5 आपको 10 में से मैथ के करने होंगे, 5 इसी तरह से फिजिक्स के करने होंगे 10 में से, और 5 ही आपको केमिस्ट्री के करने होंगे। तो 20-20 तो आपके एमसीक्यूज हो गए और 5-5 क्या हो गए आपके पास में न्यूमेरिकल वैल्यू टाइप क्वेश्चंस हो गए। क्लियर, ये आप लोगों को ध्यान रखना है यहाँ पर।
अगर हम इसके आगे मार्किंग स्कीम की बात करते हैं कि क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है या हमारा अगर क्वेश्चन सही है तो कितने मार्क्स मिलेंगे, तो भाई करेक्ट आंसर में होने पर आपको प्लस फोर मार्क्स मिलेंगे और रॉन्ग होने पर आपको माइनस वन मार्क्स मिलेगा, ठीक है, मतलब नेगेटिव मार्किंग रहेगी। और कोई क्वेश्चन ऐसा है कि आप अटेम्प्ट भी नहीं करते, उस जो है उस क्वेश्चन को आपने छोड़ दिया कि भैया ना तो मुझे सही पता है ना मुझे गलत पता है, तो उसमें आपको कोई मार्क मार्क्स जो है वो नहीं मिलने वाला है। Okay, bonus bonus marks, bonus bonus bonus, क्योंकि बोनस नाम आते जो है खुशी होने लगती है, है ना। तो बोनस का क्या सीन है ये मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर अलग अलग टाइप है। देखो आपने यहाँ पर देखा कि आपके पास में एमसीक्यूज क्वेश्चन होते हैं और न्यूमेरिकल वैल्यू क्वेश्चन होते हैं, ये टाइप रहता है इसका, ठीक है। तो अब इसमें आपको एक बात ध्यान रखनी है, अगर मान लो JEE मेंस के एग्जाम में कोई एमसीक्यूज क्वेश्चन जो है पेपर बन रहा है वहीं गलत हो गया है, ठीक है, क्लियर, जहां से पेपर बना है मतलब वहीं से गलत है, आपको पता है कि ये क्वेश्चन गलत है और NDA भी कह देता है कि भैया जी ये क्वेश्चन जो है हमारा गलत है, कोई दिक्कत नहीं है, तो सभी बच्चों को इसका बोनस मार्क मिलता है, ठीक है। नंबर जो है एमसीक्यूज क्वेश्चन का बोनस मार्क्स जो रहेगा वो सभी बच्चों को मिलेगा। लेकिन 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 अगर मान लो कोई आपका न्यूमेरिकल वैल्यू क्वेश्चन गलत होता है तो उसका बोनस मार्क्स सिर्फ और सिर्फ उसी बच्चे को मिलेगा जिसने वो क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है, जिसने नहीं किया है उसको कोई बोनस मार्क नहीं मिलेगा। इसलिए इस बात को आप लोगों को ध्यान रखना है बहुत अच्छे से। ओके, नेक्स्ट JEE एडवांस की बात कर लेते हैं। तो JEE एडवांस देखो, पहले तो हमने बात की मेंस के लिए, ठीक है। आप अगर आपको एनआईटी कॉलेज चाहिए, अगर आपको ट्रिपल आईटी कॉलेज चाहिए, अगर आपको यहाँ पर एनएफ जो है यहाँ पर जीएफआईटी कॉलेजेस वगैरह चाहिए, गवर्नमेंट कॉलेजेस वगैरह चाहिए, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था यहाँ पर, अगर आपने ध्यान से देखा होगा, ठीक है, सीएफटीआई कॉलेज हो गया, जीएफटीआई कॉलेज हो गया, अगर यह चाहिए तो इसके लिए आपको मेंस क्लियर करना होगा। लेकिन अगर आपको आईआईटी कॉलेज चाहिए तो उसके लिए आपको मेंस क्लियर करने के बाद में एडवांस देना होगा। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, 10 से 12 लाख बच्चा जो है कम से कम जो है JEE मेंस का एग्जाम देता है और एडवांस के लिए सिर्फ और सिर्फ इसमें से 2.5 लाख बच्चा ही सेलेक्शन हो पाता है। तो ये आप लोगों के लिए सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो रहने वाला है। तो यहाँ पर एडवांस की जो है हम बेसिक डिटेल्स देख लेते हैं। नंबर ऑफ पेपर, दो पेपर होते हैं यहाँ पर, ठीक है, एक तो सुबह 9 बजे से होता है और दूसरा जो है आपका 2 बजे से होता है। क्लियर, 3 घंटे का पेपर होता है, जैसा कि ये देख रहे हो। इंग्लिश और हिंदी इसकी लैंग्वेज रहती है, इसमें सब्जेक्ट फिजिक्स रहता है, केमिस्ट्री रहता है और मैथ रहता है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, अब देखो ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके पास में यहाँ पर रहने वाला है। क्लियर, देखो आपके पास में 75% मार्क्स आपके क्लास ट्वेल्थ बोर्ड में होने चाहिए, ये ध्यान रखना, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ बोर्ड में आपके पास में 75% मार्क्स होने चाहिए, किसके लिए, जनरल कैटेगरी के लिए। क्लियर, इसके अलावा अगर आप एससी एसटी कैटेगरी से आते हो तो आपके पास में यहाँ पर 65% मार्क्स होने चाहिए। ये सबसे बड़ी जो है आप लोगों के लिए पहली सीढ़ी रहने वाली है। क्लास ट्वेल्थ बोर्ड की जो इंपॉर्टेंस है वो आपको यहाँ से क्लियर जो है करनी है। क्लियर, इसके अलावा candidate must be in top twenty percentile of respective twelfth board. मान लो कि किसी बोर्ड में बच्चों के 71% ही मार्क्स आए, जैसे कि बिहार बोर्ड हो गया, यूपी बोर्ड हो गया, Rajasthan board, MP board, Chhattisgarh board, कोई सा भी बोर्ड मान लो, ठीक है। अब उसमें टॉप मेरिट ही, टॉप मेरिट ही क्या गई भैया, इकहत्तर प्रतिशत गई, पिचहत्तर प्रतिशत नहीं गई, तो फिर क्या वो JEE एग्जाम में सिलेक्शन नहीं होगा उनका, भाई एग्जाम क्लियर हो गया तो क्या उनको आईआईटी कॉलेज नहीं मिलेगा? तो इसके लिए पहले क्या करेगा, जो आपका बोर्ड है, जिस भी बोर्ड की बात की जा रही है वो बोर्ड वहां पर टॉप ट्वेंटी प्रतिशत, मतलब कि हम जो टॉप ट्वेंटी प्रतिशत जो स्टूडेंट्स है उनकी लिस्ट भेजेगा कहां पर, आईआईटी कॉलेजेस में, कि भैया हमारा टोटल रिजल्ट ही इतना ही रहा है, तो ये आप लिस्ट देखिए और देन जो है इन बच्चों का सिलेक्शन का प्रोसेस रहने वाला है। तो इसलिए ये वाला पॉइंट आपके पास में यहाँ पर जरूरी है। वैसे ये जो है बहुत रियल केसेस वाला पार्ट है, ये आपको ध्यान रखना है आपको। Okay, candidate should be into top to, यहाँ पर two lakh fifty thousand candidates, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया कि एडवांस के लिए सिर्फ और सिर्फ ढाई लाख बच्चा ही जो है यहाँ से सेलेक्ट हो पाता है। ओके, क्लियर है। JEE मेंस क्लियर करने के बाद में एडवांस के लिए सिर्फ और सिर्फ ढाई लाख बच्चा ही एग्जाम दे पाता है। नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स, कितनी बार हम एग्जाम दे सकते हैं, जैसे कि आपने NEET में देखा, NEET में तो आप जो है ढेरों बार एग्जाम दे सकते हो, क्लियर। लेकिन यहाँ पर JEE में ऐसा नहीं है, JEE में बहुत सारी चीजें डिफरेंस। देखो, candidate is eligible to appear for JEE main in three consecutive years, ठीक है, तीन साल, कितने साल, तीन साल, तीन साल। आपको ये ध्यान रखना है, JEE मेंस का एग्जाम आप तीन साल दे सकते हो। जैसे कि इस साल 2024 में आप ट्वेल्थ में हो, इस साल दे सकते हो, 2025 में दे सकते हो, 2026 में दे सकते हो, लगातार। कॉन्सिक्यूटिव मतलब होता है लगातार, ठीक है, क्लियर। और वन ईयर टू अटेम्प्ट, एक साल में दो बार जो होता है एग्जाम, ठीक है, जनवरी और अप्रैल। एडवांस की अगर हम बात करते हैं तो एडवांस में यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपके पास में दो अटेम्प्ट ही मिलते हैं। कितने? लगातार दो साल मिलते हैं। फॉर एग्जांपल आप लोग 2024 में एग्जाम देते हो, ठीक है, और फिर 25 में नहीं देते हो, आप कहते हो कि सर 26 में दे सकता हूं, तो भैया वहां दिक्कत हो जाएगी आपको। जैसे कि आपको साफ कहा गया है कि दो साल लगातार, ठीक है, दो साल लगातार, ठीक है। यहाँ तो क्या कर सकते हो आप, ड्रॉप ले सकते हो। जैसे कि मान लो आपने 2024 में दिया, सिलेक्शन नहीं हुआ, तो फिर आपने फिर 25 में दिया, फिर आपने 26 में दिया, लेकिन यहाँ पर लगातार सिर्फ और सिर्फ आपके पास में दो ही साल रहने वाले हैं, इसलिए इन दोनों मेंस और एडवांस में आपको ये डिफरेंस ध्यान रखना है। ओके, तो ये बेसिक जानकारी थी आपके पास पूरी JEE की। अब यहाँ पर हम बात करते हैं हमारी क्लासेस की। क्लास इलेवंथ की जो है क्लासेस कहाँ पर मिलने वाली हैं, काफी सारे बच्चों के माइंड में डाउट रहता है। तो भैया Doubtnut class eleventh Hindi medium पर आप लोगों को यहाँ पर सारी जानकारी मिलने वाली है, जहाँ पर आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायो, ठीक है, और आपके लैंग्वेज सब्जेक्ट्स जो है उनकी भी क्लासेस होने वाली है। अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया Doubtnut class eleventh Hindi medium, तो फटाफट से जाइए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मंडे से यहाँ पर शाम को छह बजे से क्लासेस आप लोगों की स्टार्ट होने वाली है, तो बिल्कुल जाइएगा और फटाफट से ज्वाइन कर लीजिएगा इस चैनल को। और अगर आपको चैनल ढूंढने में प्रॉब्लम होती है तो डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को इसका लिंक मिल जाएगा, या फिर कमेंट जो सेक्शन है उसमें भी आप लोगों को इसका लिंक प्रोवाइड हो जाएगा। तो आप लोग जाइए और फटाफट से वहां से क्लिक कीजिए और इस चैनल पर फटाफट से जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, अब नेक्स्ट बात करते हैं हम बेटा NDA की। पहले हमने बात किया NEET की, फिर हमने JEE की बात की, अब हम बात करते हैं NEET की, क्या सॉरी डिफेंस की कि आखिर में हम NDA कैसे क्लियर कर सकते हैं, क्या-क्या इसका क्राइटेरिया होता है, एग्जाम पैटर्न क्या होता है, सब्जेक्ट्स क्या होते हैं, वो सारी जानकारी हमारे पास में होनी चाहिए। तो NDA का पूरा नेम आप लोगों को पता है नेशनल डिफेंस एकेडमी है। क्लियर। अब इस नेशनल डिफेंस एकेडमी में हर बच्चे का सपना होता है ना वर्दी, यूनिफॉर्म जो है ये हमको एक प्राउड फील करवाती है, क्योंकि हम देखते हैं ना कि आर्मी सोल्जर्स हमारे घर में भी कोई हैं या हमारे दोस्त हैं कोई भी, तो हमें बहुत प्राउड फील होता है कि नहीं यार कितनी प्यारी यूनिफॉर्म है, मतलब एक कहते हैं ना कि गूज़बम्प्स खड़े हो जाते हैं, है ना, रोम रोम खड़े हो जाते हैं। तो ये यूनिफॉर्म एक ऐसी है कि इसको पाने के लिए इंसान को बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है, इसीलिए इस पर सारी जानकारी आप लोगों को यहाँ पर मैं देने वाला हूँ, तो ध्यान से और अच्छे से देखिएगा। ओके, तो पहली बात तो ये एग्जाम जो है बॉयज और गर्ल्स दोनों दे सकते हैं, ठीक है, और ये एग्जाम साल में दो बार होता है। इस एग्जाम की अगर हम बात करते हैं तो ये ऑनलाइन मोड और ऑफलाइन मोड दोनों मोड में होता है। मीडियम इसका इंग्लिश भी होता है और इसका हिंदी मीडियम भी होता है। किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो भैया यहाँ पर ऑब्जेक्टिव एमसीक्यूज बेस्ड क्वेश्चंस मिलेंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो है आपको यहाँ पर इसमें मिलने वाले हैं। क्लियर। नेक्स्ट, NDA का एग्जाम देकर आप लोग चाहे तो थल सेना में, चाहे जल सेना में या वायु सेना, तीनों में आप लोग जा सकते हो, ठीक है, ये आप पर डिपेंड करता है। इंडियन आर्मी में जाना है मतलब कि आपको थल सेना में जाना है, इंडियन नेवी में जाना है मतलब आपको जल सेना में, या एयरफोर्स में, वायु सेना में, ये आपका जो है यहाँ पर चॉइस रहता है। क्लियर। नेक्स्ट, इसके आगे देखते हैं एलिजिबल क्राइटेरिया क्या होता है। तो आप लोग सबसे पहले तो भारतीय नागरिक होने चाहिए, पहली बात, अनमेरिड होने चाहिए, दूसरी बात, और एज लिमिट, आपकी जो एज है वो साढ़े सोलह साल से साढ़े उन्नीस साल तक के बीच में होनी चाहिए, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। ओके, ये आप लोगों के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। नेक्स्ट, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए भैया, क्लास ट्वेल्थ पास होने चाहिए, पहली बात तो ये, ठीक है, और उसमें साठ प्रतिशत होने चाहिए आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और बायो में। क्लियर, क्योंकि अब बायो वाला क्या पार्ट रहता है, क्या बायो वाला एग्जाम दे सकता है, क्या आर्ट्स वाला दे सकता है, कॉमर्स वाला दे सकता है, बहुत सारी चीजें दिमाग बच्चों के जो है दिमाग में आती है, वो भी मैं अभी आप लोगों को यहाँ पर जानकारी देने वाला हूँ। तो पहली बात तो ये कि जब आपका NDA में सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है, तो उस टाइम पर आप लोगों का ट्वेल्थ पास होना जरूरी है, क्योंकि काफी सारे बच्चे जो है ट्वेल्थ के साथ में भी एग्जाम देते हैं, है ना, तो उनके मन में जो है डाउट आता है कि सर अगर हमारा NDA क्लियर हो गया और ट्वेल्थ क्लास का रिजल्ट नहीं आया तो, तो भैया जी आप लोगों का रिजल्ट तब तक आ जाना चाहिए और आप लोग ट्वेल्थ पास होने चाहिए सिक्सटी परसेंट के साथ में, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। नेक्स्ट, आर्मी विंग में जाना है आपको, मान लो आपको थल सेना में जाना है, ठीक है, तो थल सेना में जाने के लिए चाहे आपके पास में साइंस मैथ्स हो, चाहे आपके पास में आर्ट्स हो, या आपके पास में कॉमर्स हो, ट्वेल्थ में आपके पास में कुछ भी हो आप लोग जा सकते हो। क्लियर। लेकिन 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 अगर आपको नेवी या एयरफोर्स में जाना है तो सिर्फ और सिर्फ आपके पास में साइंस स्ट्रीम होनी चाहिए, ये ध्यान रख लेना आप लोग क्लास ट्वेल्थ में। ओके, क्लियर। नेक्स्ट, इसके आगे चलते हैं, पेपर पैटर्न क्या रहता है भैया इसका, कितने पेपर्स होते हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं, कितने कितने मार्क्स होते हैं, ये सारी जानकारी भाई आप लोगों को यहाँ पर देने वाला हूं मैं। तो भैया जी ये जो एग्जाम है ये टोटल 1800 नंबर का होता है आपके, कितने नंबर का, 1800 नंबर का। हाँ भाई, अब इसमें दो पेपर होते हैं आपके पास में, है ना। अब दो पेपर से भी अलग सीन है, पहला तो आपके पास में रिटर्न एग्जाम होता है और दूसरा होता है आपके पास में एसएसबी जो है इंटरव्यू होता है। अब आपने अगर रिटर्न एग्जाम क्लियर कर लिया तो फिर आप लोग जो है एसएसबी के लिए सेलेक्ट होते हो।
अब यहाँ पर रिटर्न एग्जाम में भी दो पेपर होते हैं, एक तो होता है आपके पास में पेपर वन और एक होता है आपके पास में पेपर टू। पहला पेपर सिर्फ और सिर्फ आपके मैथ का होता है। किसका होता है? पहला पेपर सिर्फ और सिर्फ आपके मैथ का होता है। दूसरा पेपर आपके पास में जीएटी का होता है। यहाँ पर किसका होता है? जीएटी का पेपर होता है। क्लियर? रिटर्न एग्जाम क्लियर करने के बाद ही आप लोग एसएसबी के लिए सेलेक्ट होते हैं, वरना अगर रिटर्न क्लियर नहीं तो एसएसबी के लिए आप लोगों को सिलेक्शन नहीं करवाया जाता है। ओके, चलो नेक्स्ट, तो रिटर्न की बात कर लेते हैं हम सबसे पहले। रिटर्न जो पेपर है आपके पास में वो 900 नंबर का होता है, ठीक है, ढाई घंटे का आपके पास में टाइम रहता है। अब रिटर्न पेपर में अभी आपको मैंने बताया कि दो पेपर होते हैं। पहला पेपर होता है आपके पास में मैथ का। अब मैथ का पेपर जो है कितने नंबर का होता है आपके? 300 नंबर का होता है। दूसरा पेपर होता है जीएटी का, आपका होता है वो 600 नंबर का। अगर आपका मैथ क्लियर नहीं है तो आपका जीएटी जो है चेक नहीं किया जाएगा, सेकंड पेपर आपका चेक नहीं किया जाएगा, ये ध्यान रखना। मैथ की अगर हम जनरली बात करते हैं तो यहाँ पर आपको हर एक क्वेश्चन 2.5 मार्क्स का मिलने वाला है। इसके अलावा नेगेटिव मार्किंग भी होती है और नेगेटिव मार्किंग आप यहाँ पर होती है आपके पास में 0.83 मार्क्स की, ठीक है, ये आपकी नेगेटिव मार्किंग होती है। जीएटी में आपके पास में यहाँ पर फिजिक्स आ जाता है, इसमें इसमें आपके इंग्लिश आ जाता है, इसमें आपकी केमिस्ट्री आ जाता है, बायो आ जाता है और सोशल साइंस के जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आपको यहाँ पर मिलते हैं। जीएटी में भी सबसे ज्यादा जो है आपको यहाँ पर एक तो आपका इंग्लिश और एक आपका फिजिक्स, इन दो पेपर पर आपको सबसे ज्यादा फोकस करने की जरूरत होती है। ओके, नेक्स्ट, इसके बाद हम बात करते हैं मैथ के सिलेबस की। तो सिलेबस आप लोगों को यहाँ पर नजर आ रहा है मैथ का, जिसमें आपको अलजेब्रा पढ़नी है, मैट्रिक्स पढ़नी है, डिटर्मिनेंट, ट्रिग्नोमेट्री, है ना, ये आप लोगों को सारी चीजें पढ़नी है। Two D, three D, calculus, vector algebra, statistics और प्रोबेबिलिटी वगैरह, ये आप लोगों को यहाँ पर पढ़नी है। तो अलजेब्रा में क्या पढ़ना है ये आप लोगों को यहाँ पर नजर आ रहा है। मैट्रिक्स में आप लोगों को कौन कौन से टॉपिक्स कवर करने हैं, ट्रिग्नोमेट्री में आप लोगों को कौन कौन से टॉपिक्स कवर करने हैं, टू डी, थ्री डी, द्विविमीय ज्यामिति, त्रिविमीय ज्यामिति में, कैलकुलस में आपको कौन से टॉपिक्स कवर करने हैं, तो ये सारी जानकारी भी जो है आपको यहाँ पर दी गई है। तो ये भी आप लोग देखिए और इनके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आप लोग तैयारी करें तो उसके लिए आप लोगों को सबसे ज्यादा फायदा हो। ओके, तो ये आप लोगों को मैंने इसकी आपको बेसिक जानकारी दे दी है। लेकिन मैं आपको एक और बार बता देता हूं, एसएसबी जो है आपका पांच दिन चलता है, मतलब आपका रिटर्न एग्जाम क्लियर हो गया ना, उसके बाद को आप, उसके बाद आपको एसएसबी के लिए भेजा जाता है और एसएसबी जो है इंटरव्यू वो पांच दिन चलता है। पांच दिन अलग अलग स्टेप्स होती हैं, जैसे जैसे आप एक एक हडल क्रॉस करते जाते हो देन आपको नेक्स्ट के लिए भेजा जाता है। और आपका जो ओवरऑल रिजल्ट रहता है, ओवरऑल रैंकिंग, रैंकिंग जो रहती है वो रहती है रिटर्न और एसएसबी दोनों को मिलाकर फिर आपकी जो रैंक होती है वो डिसाइड होती है। तो मेजरली अभी तक देखा गया है कि चार सौ, 420 बच्चे ही सेलेक्ट किए जाते हैं, लाखों बच्चे एग्जाम देते हैं NDA का उसमें से, ठीक है। और वहीं पर आप लोगों को जो है पूरी आपकी ग्रेजुएशन करवाई जाती है, वहीं पर आप लोग जो है एयरफोर्स में जाना है या आपको सिर्फ और सिर्फ इंडियन आर्मी में रहना है या आपको नेवी में जाना है, ये आप लोग वहां पर डिसाइड करते हो आप लोगों की अपनी स्ट्रीम के साथ में। और इसके लिए आप लोगों को पुणे भेजा जाता है, खड़गवासला। ओके, और कैसे प्रिपेयर कर सकते हो आप लोग, तो सबसे पहले देखो आपको एग्जाम पैटर्न की तैयारी जो है पता होना चाहिए कि किस तरह का एग्जाम होता है, सारी जानकारी आप लोगों को पता होना चाहिए। टाइम मैनेजमेंट आप लोगों को करना आना चाहिए यहाँ पर। इसके अलावा चैप्टर वाइज जो है वेटेज क्या रहता है ये आप लोगों को यहाँ पर पता होना चाहिए, ये मैथ की बात हो रही है, ठीक है। बेस्ट बुक क्या होती है NDA की, ये आप लोगों को सारी जानकारी होनी चाहिए। और आपके पास में पढ़ाई के लिए एक हेल्दी एनवायरनमेंट जरूरी होता है, क्योंकि जब तक आप लोग मन से इच्छा नहीं होगी पढ़ने की तब तक आप लोग अच्छी तैयारी नहीं कर पाओगे, इसलिए ये ध्यान रखना। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, चाहे NEET की बात हो, चाहे JEE की बात हो, चाहे NDA की बात हो, ठीक है, सबके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप लोगों को लगाने चाहिए, क्योंकि इससे आप लोगों को ये पता चलेगा कि एग्जाम जो है पैटर्न आप लोगों का किस तरह का आता है, क्वेश्चंस किस तरह के आते हैं, कितनी आप लोगों को जरूरत है और ज्यादा पढ़ने की, कितनी ज्यादा जरूरत है आपको मेहनत करने की, किस लेवल पर आप लोग अभी हो और किस लेवल पर आप लोगों को और मेहनत करके जाना है। तो ये सारी जानकारी जो है आप लोगों को यहाँ पर मिलने वाली है। इसके अलावा और भी आगे काफी सारे टॉपिक्स होंगे आप लोगों के माइंड में, काफी सारे क्वेश्चंस होंगे, तो वो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हो हमें, ताकि उनसे रिलेटेड भी जानकारी हम आप लोगों को प्रोवाइड करवा पाए। तो आप लोग अगर क्लास इलेवेंथ में अपने प्यारे प्यारे टीचर्स से पढ़ना चाहते हैं जिन्होंने क्लास टेंथ में आप लोगों की बहुत ज्यादा हेल्प की, तो क्लास इलेवेंथ के चैनल को जाकर फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को इसका लिंक नजर आ जाएगा या फिर कमेंट बॉक्स में भी आप लोगों को उसका लिंक मिल जाएगा।
मिल जाएगा।
ओके, और
और मंडे से वहां पर क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, तो चाहे हो JEE या फिर हो NEET या फिर हो NDA, आपको इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की जो पढ़ाई है बेटा वही आपको हेल्प करने वाली है। तो गाइज जा करके उस चैनल को सब्सक्राइब करना है एंड मंडे से शाम के छह बजे regular physics, chemistry, maths, biology, English की क्लासेस वहां पे स्टार्ट होने वाली हैं।
तो फिर मिलते हैं बेटा नेक्स्ट सेशन में, तब तक सारे बच्चे स्वस्थ रहे, मस्त रहे, तंदुरुस्त रहे, शानदार जबरदस्त जिंदाबाद के साथ में। Bye bye.
Bye bye, take care.